Hello everyone, welcome to English education. Students, आज हम पढ़ने वाले हैं lettertoeditor कि editor को हम किस तरह से letter लिखते हैं, क्या माध्यम है जिससे हम editor तक अपने letter को पहुंचा सकें। और इससे पहले वीडियो में मैं आपको complaint letter और letter के कितने काइंड हैं वो सब मैं आपको एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। सबसे पहले आपको पढ़ना ज़रूरी है कि letter के कितने काइंड होते हैं, किस तरह से letter की फॉर्मेशन की जाती है। यहाँ पर भी मैं आपको डिटेल में बताने वाली हूँ कि lettertoeditor किस तरह से लिखा जाता है। तो देखिए, यहाँ पर बताया गया है कि जो न्यूज़पेपर है और मैगजीन्स हैं, यहाँ पर letter लिखा जाता है editor को, और ये एक बहुत ही अच्छा साधन है जिसके माध्यम से हम अपने विचारों को और जो हमारे बहुत सारे इशू हैं जिन पर हम बात करना चाहते हैं, डिस्कस करना चाहते हैं, ये बहुत ही अच्छा एक साधन है। अब यहाँ पर बताया गया है कि आजकल जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है उसने अपनी पकड़ बना ली है, लेकिन जो प्रिंट मीडिया है उसने भी अपने होल्ड को नहीं छोड़ा, यानी कि उसकी पकड़ अभी भी है और लाखों रीडर्स ऐसे हैं जो डेली न्यूज़पेपर्स पढ़ते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि जो editor को letter लिखा जाता है, यहाँ पर न्यूज़पेपर में बहुत सारे कॉलम्स होते हैं जो पॉलिटिकल रिलेटेड होते हैं, इकोनॉमिक, सोशल, स्पोर्ट्स और इंटर-, इंटरटेनमेंट फील्ड होता है उसमें। लेकिन उसमें एक स्पेशल कॉलम होता है जो न्यूज़पेपर में होता है, वो केवल उसे जाना जाता है lettertoeditor के नाम से। और इस कॉलम के माध्यम से जो रीडर्स होते हैं वो अपने ओपिनियन को एक्सप्रेस कर सकते हैं, किसी भी पब्लिक इंटरेस्ट पर कोई भी इशू उठा सकते हैं। और किस लिए कि गवर्नमेंट तक जो आपकी प्रॉब्लम है, जिस इशू पर आप बात करना चाहते हैं, तो गवर्नमेंट तक वो editor आपकी प्रॉब्लम को पहुंचा सके, जिससे जो गवर्नमेंट है वो एक स्टेप ले सके आपकी प्रॉब्लम को सुनकर। तो यहाँ पर आप जानेंगे कि किस तरह से letter editor को लिखा जाता है। उसे पढ़ने से पहले मैं कुछ आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट बता देती हूँ कि एक letter लिखने से पहले हमें क्या-क्या बातें ध्यान रखनी है। lettertoeditor को किसी न्यूज़पेपर या मैगजीन्स के editor को लिखा जाता है, ये आपने जान लिया है। ये letter किसी सोशल इशू या हम अपनी प्रॉब्लम को हाईलाइट करने के लिए या अपने व्यूज़ बताने के लिए लिखते हैं, जिससे कि हम अपनी आवाज़ को वाइडर ऑडियंस तक पहुंचा सकें, अपनी बात को बहुत सारे लोगों के सामने रख सकें। अब ये जो letter होता है lettertoeditor, ये तीन पैराग्राफ में लिखा जाता है। फर्स्ट पैराग्राफ में क्या होता है, एज ए इंट्रोडक्शन हम फर्स्ट पैराग्राफ को लिखते हैं। फर्स्ट पैराग्राफ में आप प्रॉब्लम या इशू को हाईलाइट करते हैं, जिसका मतलब यह है कि जो पैराग्राफ है उस पैराग्राफ में जो फर्स्ट पैराग्राफ लिखा है, लिखा जाता है, उसका पर्पज़ ये होता है कि आप किसी प्रॉब्लम का इंट्रोडक्शन दे रहे हैं। ठीक है, अब चलते हैं सेकंड पैराग्राफ पे। जो सेकंड पैराग्राफ होता है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है इस पैराग्राफ का। इस पैराग्राफ में आपको जो आपने इशू उठाया है उससे रिलेटेड रीज़न को बताना होता है। यानी कि कह सकते हैं कि प्रॉब्लम के बारे में, जिस प्रॉब्लम के बारे में आप लिख रहे हैं उसके क्या बैड इफ़ेक्ट हो सकते हैं, क्यों वो एक प्रॉब्लम है, ये सारी बातें आप सेकंड पैराग्राफ में लिख सकती हैं। अब आ जाता है थर्ड पैराग्राफ। थर्ड पैराग्राफ में आपको कंक्लूजन देना होता है। यह letter की फिनिशिंग को तय करता है, यानी कि जो आपका letter है वो बिल्कुल फिनिशिंग को तय करता है। यहाँ पर आप जो प्रॉब्लम आपने लिखी है फर्स्ट और सेकंड पैराग्राफ में जो चीज़ें आपने बताई है उसका सॉल्यूशन या आप कोई सजेशन भी वहाँ पर दे सकते हैं अपने थर्ड पैराग्राफ में, या आप इस पैराग्राफ के माध्यम से गवर्नमेंट को इस प्रॉब्लम पर एक्शन लेने की मांग कर सकते हैं। तो ये होता है आपका थर्ड पैराग्राफ कि आप कोई सजेशन दे सकते हैं, आप गवर्नमेंट को इस प्रॉब्लम के बारे में अधिक बता सकते हैं जिससे कि जो गवर्नमेंट है वो इस पर एक्शन ले। ठीक है, अब यहाँ पर आपके तीनों पैराग्राफ कंप्लीट हो जाते हैं और इसके बाद आपको लिखना होता है थैंकिंग यू और फिर योर्स ट्रूली लिखना है। योर्स ट्रूली आप फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों ही letter में लिख सकते हैं और फिर लास्ट में लिखते हैं अपना नाम, और अगर कोई डेजिग्नेशन है तो आपको जस्ट उसके बाद लिखना होता है उस डेजिग्नेशन को। सारी बातें मैं आपको बता चुकी हूँ कि किस तरह से आपको editor को letter लिखना है, कितने पैराग्राफ्स में लिखना है, क्या-क्या चीज़ें उन तीनों पैराग्राफ्स में लिखनी है। उसके बाद यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट दिए गए हैं, उनको भी पढ़ लेते हैं। तो कहा गया है all the letters mean to publish in newspaper should be address to the editor of that newspaper और मैगजीन। मतलब जो letter हम editor को लिख रहे हैं न्यूज़पेपर के माध्यम से, तो हमें क्या लिखना है, यहाँ पर जो editor है न्यूज़पेपर का और मैगजीन का, उसके letter, उसके एड्रेस को लिखना होता है। ठीक, जैसा कि आप जानते हैं, मैं बता चुकी हूँ कि सबसे पहले हम सेंडर एड्रेस लिखते हैं, फिर डेट लिखते हैं और फिर रिसीवर एड्रेस को विद डेजिग्नेशन लिखते हैं। ठीक, फिर नंबर टू पर बताया गया कि subject of the letter should be clear stated. मतलब जो सब्जेक्ट है letter का वो बिल्कुल क्लियर होना चाहिए कि सब्जेक्ट पढ़ते ही आपको समझ में आ जाए जो letter को पढ़ने वाला है कि किस सब्जेक्ट पर आपका letter है। तो सब्जेक्ट का क्लियर होना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले जो है सब्जेक्ट ही पढ़ा जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, your opinion should be well defined, well define होने चाहिए and you should divide your content contents judiciously in three और फोर पैराग्राफ्स में। बता चुकी हूँ आपको तीन और चार पैराग्राफ में आप उसे लिख सकते हैं। First paragraph as a introduction आप यूज़ करोगे, सेकंड पैराग्राफ को आप यूज़ करोगे प्रॉब्लम रखने के लिए और थर्ड पैराग्राफ पैराग्राफ को एज ए कॉन्क्लूजन आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है? फिर यहाँ पर लास्ट पॉइंट है ये द editor या द न्यूज़पेपर न्यूज़पेपर का जो editor होगा इज़ जस्ट अ मीडियम जो editor है या वो जो न्यूज़पेपर है, वो केवल एक मीडियम है टू एक्सप्रेस योर व्यूज़ अपने व्यूज़ को एक्सप्रेस करने का। Do not tell the editor to solve the issue जो editor है, वो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करते हैं। He can only facilitate you to raise your voice बस वहाँ पर आपको इतनी सुविधा मिलती है कि आप अपनी आवाज़ को उठा सकते हैं। जो आपका इशू है, आप वो बता सकती हैं। लोगों तक पहुँचा सकते हैं, गवर्नमेंट तक पहुँचा सकती हैं। नेक्स्ट है language of the letter should be simple but formal जो लैंग्वेज होती है उस letter की, वो सिंपल होनी चाहिए बट फॉर्मल होनी चाहिए। फॉर्मल का मतलब कि जिस तरह से हम एक फॉर्मल letter लिखते हैं, बिल्कुल वैसी ही लैंग्वेज होनी चाहिए। Use proper format proper format आपको यूज़ करना है, जो मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। यहाँ पर एक ये क्वेश्चन दिया गया है। अगर आप चाहते हैं तो इस क्वेश्चन से रिलेटेड आप letter लिख सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक letter पूरा सोल्व करके बताऊँगी। देखिए, यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है। सेकंड क्वेश्चन आपका ये है, अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पर इस इशू के ऊपर भी आप एक letter दे सकते हैं, letter लिख सकते हैं। तो चलते हैं अपने letter के ऊपर जहाँ जो हमें आज सॉल्व करना है। देखिए, यहाँ पर जो आपका थर्ड क्वेश्चन है, क्वेश्चन से ही हमें आंसर का पता चल जाता है। थर्ड क्वेश्चन में बताया गया है too much tourism and adventure sports during the past few decades have caused a serious threat to the beauty, vegetation and environment of our mountains. तो यहाँ पर बताया गया है कि बहुत ज़्यादा टूरिज्म की वजह से और एडवेंचर स्पोर्ट्स की वजह से पिछले कई दशकों से क्या होता चला आ रहा है कि जो माउंटेन्स की और वेजिटेशंस की ब्यूटी है उसे ख़राब किया जा रहा है। तो देखते हैं write a letter to the editor. अब हम यहाँ पर बता रहे हैं कि editor को एक letter लिखना है और editor सॉरी न्यूज़पेपर का नाम क्या है, हिंदुस्तान टाइम। तो यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ से हमारा सब्जेक्ट हो जाएगा the need to the preserve the glory of the mountain, यानी कि हमें जो letter लिखना है उसमें इशू रखना है कि हमें माउंटेन की ग्लोरी को किस तरह से प्रिजर्व करके रखना है, यानी कि किस तरह से हम माउंटेन्स की ग्लोरी को बचा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर पढ़ते हैं, यहाँ पर जैसा कि आपको बताया गया है कि सबसे पहले हम सेंडर का एड्रेस लिखते हैं, तीन लाइन में हम उसे लिखते हैं, ऐसा ही हमने किया है। उसके बाद हम यहाँ पर लाइन को लीव करते हैं, फिर लिखते हैं हम सॉरी, फिर लिखते हैं हम डेट, दो या तीन लाइन में हम इस एड्रेस को लिख देते हैं। फिर उसके बाद लिखते हैं हम डेट, फिर एक लाइन लीव करते हैं और लाइन लीव करने के बाद सबसे पहले दी है हमने डेजिग्नेशन, किसे लिखा है, द editor को। फिर लिखा है हमने यहाँ पर address Hindustan Time New Delhi. फिर दिया है यहाँ पर एक लाइन लीव करके सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट क्या है, need to preserve the glory of mountains, कि किस तरह से कि ज़रूरत है क्या करने की, प्रिजर्व करने की, जो माउंटेन्स की ग्लोरी है अब है उसको बचा कर रखने की, उसे सुरक्षित रखने की। तो यहाँ पढ़ते हैं letter को, सर, आपको पता है इसको सैल्यूटेशन बोला जाता है, मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ ये सब। Through the column of your esteemed newspaper, esteemed का मतलब होता है सम्मानित। देखिए पूरे सम्मान के साथ न्यूज़पेपर को, सॉरी letter को लिखा जा रहा है और कहा जा रहा है कि आपका जो सम्मानित न्यूज़पेपर है उसके माध्यम से, उसमें जो कॉलम दिया गया है उसके माध्यम से I would like to express my view, मैं क्या करना चाहता हूँ, अपने जो मेरे जो व्यूज़ हैं उनको मैं एक्सप्रेस करना चाहता हूँ किस टॉपिक पर, on need to preserve the glory of the mountains की, माउंटेन्स की ग्लोरी को हमें प्रिजर्व करने की ज़रूरत है। देखिए the majestic mountain of Himalayas are God's boon to our country. तो यहाँ पर बताया गया है कि जो राजसी माउंटेन्स हैं, जो ये माउंटेन्स हैं हिमालय के, वो क्या है, वो ईश्वर का एक वरदान है हमारे देश के लिए। Actually they are our life line in so many ways. वास्तव में वो जो है वो हमारी लाइफ लाइन है बहुत सारे तरीकों से। Beside protecting us against the chill and frosty wind of Siberia, वो हमें क्या करते हैं, जो साइबेरिया से चिल और फोरेस्टी विंड चलती हैं उनसे प्रोटेक्ट करते हैं। And other northern cold desert, इन सबसे हमें वो प्रोटेक्ट करती हैं। They provide us with almost everything that the people of our country require to exist. देखिए और क्या चीज़ें वो प्रोवाइड करते हैं हमें, वो सब हमें प्रोवाइड करते हैं जो हमारे देश के लोगों को ज़रूरत है, उन सब चीज़ों को भी वो प्रोवाइड करते हैं। जैसे कि प्रीवियस वुड, कीमती लकड़ियाँ, herbs, fruits, minerals, medicines and thousand of other such necessities have been supplied to the native of India since age by these lofty guards. देखिए लॉफ्टी गार्ड्स कहा गया है इन्हें, यानी कि जो हमारे बुलंद पहरेदार हैं इनके द्वारा हमें कीमती लकड़ियाँ, हर्ब्स, फ्रूट्स, मिनरल्स, मेडिसिन्स, ये सारी चीज़ें और जो दूसरी हमारी ज़रूरत की चीज़ें हैं वो हमारे देश के लोगों को सप्लाई की जाती हैं।
और ये एक लॉफ्टी गार्ड का भी काम करते हैं। They also feed dozens of our perennials river. Perennials river का मतलब है जो हमेशा रहती हैं, यानी कि सदाबहार रहती हैं, वो कभी नहीं सूखती हैं। To supply us with the most important commodity water. Commodity का मतलब होता है उपयोगी, मतलब इन रिवर के माध्यम से, मतलब ये जो दर्जनों पेरिनल्स रिवर्स हैं जो हमें पानी सप्लाई करती हैं और जो वाटर हमारे लिए उपयोगी है वही वाटर वो सप्लाई करती हैं। But too much tourism and adventure sports activities during the fast, past few decades have dealt a serious blow to the beauty. लेकिन बताया गया है कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा टूरिज्म और एडवेंचर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ होने से क्या हो गया है, पिछले कुछ दशकों से बहुत मतलब एक प्रॉब्लम खड़ी हो गई है कि वो जो ब्यूटी थी माउंटेन्स की वो ब्लो, ब्लो आउट हो गई है। Vegetation and the environment of the mountains, mountains, यानी कि जो वेजिटेशन है माउंटेन्स पर और वहाँ का जो इन्वायरमेंट है वो सब ख़त्म हो रहे हैं, वो धीरे धीरे उन, उनकी जो सुंदरता है वो नष्ट होने लगी है। It seems that the tourism, tourist and mountaineers are more concerned about their personal pleasure and conquests rather than showing any least concern toward the preservation of natural sites. देखिए अब जो टूरिस्ट हैं और जो माउंटेनर्स हैं वो वहाँ पर अपने पर्सनल प्लेजर को और अपनी जीत को ज़्यादा कंसर्न करते हैं, उन पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। वो जो है जो नेचुरल साइट्स हैं उनकी तरफ ध्यान बिल्कुल नहीं देते हैं। Their callous and indifferent attitude has lead to the building of heaps of garbage. उनकी इस मतलब असावधानी से, इनडिफरेंट एटीट्यूड का मतलब है उनकी इस कठोर और असावधानी भरे कार्य से क्या होता है, वहाँ पर ढेर लग गया है कूड़े का, हेयर देयर एंड एवरीवेयर, यहाँ वहाँ और हर जगह कूड़ा ही कूड़ा नजर आता है। Too many construction activities to build hotels and other buildings to cater to the needs of the tourist has lead to the large scale of deforestation. क्या हो गया है, डिफॉरेस्टेशन क्यों हो गया है कि बहुत सारा, बहुत सारी वहाँ पर कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ की जा रही हैं, होटल बनाए जा रहे हैं और जो टूरिस्ट होते हैं उनकी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए वहाँ पर डिफॉरेस्टेशन किया जा रहा है। अब बिल्डिंग होटल कैसे बनेंगे जब वहाँ के पेड़ पौधों को काट दिया जाएगा, तो उससे जो है वहाँ पर, अ, बहुत ज़्यादा, अ, बिल्डिंग बनाने के लिए डिपोरे-, डिफॉरेस्टेशन किया जा रहा है। तो यहाँ पर आपने देखा कि हमने जो अपना फर्स्ट पैराग्राफ लिखा वो एज ए इंट्रोडक्शन लिखा, वहाँ पर हमने सारी बातें बताई कि किस तरह से क्या, अ, प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। फिर हमने सेकंड पैराग्राफ लिखा, यहाँ पर सेकंड पैराग्राफ में हमने ये सारी चीज़ें बताई कि किस किस तरह से क्या क्या एक्टिविटीज़ के कारण ये सब यानी कि यहाँ पर हमने रीज़न दिया है। फिर हम पढ़ते हैं थर्ड पैराग्राफ। थर्ड पैराग्राफ में मैंने आपको बताया था कि हम एज ए कॉन्क्लूजन लिखते हैं। तो यहाँ पर देखते हैं, it is high time we must understand the serious consequence of all such activities. Consequence means होता है गंभीर समस्या। तो यहाँ पर बताया गया है कि यही सही समय है ये समझने का, ये जो गंभीर समस्या क्रिएट हो रही है इन सब एक्टिविटीज़ से, इन्हें समझने का यही सब सही समय है। There must be a complete ban on plastic and poly bag, मतलब पूरी तरह से बैन कर देना चाहिए प्लास्टिक बैग और पॉली बैग को। Felling the trees should be treated as the most serious offence and there must be strict government. कहा जा रहा है कि पेड़ों को गिराए जाने पर मतलब इसे एक सीरियस ऑफेंस मानना चाहिए, एक अपराध मानना चाहिए और गवर्नमेंट को इसके प्रति स्ट्रिक्ट होना चाहिए, सख्त हो जाना चाहिए। चेक ऑन कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़, मतलब जो कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ वहाँ पर की जा रही है, बिल्डिंग्स होटल्स बनाए जा रहे हैं, उनको ध्यान देना चाहिए, उन्हें चेकअप करना चाहिए। Awareness programme and training sessions can improve the situation. अगर हम अवेयरनेस प्रोग्राम चलाएंगे, जागरूकता अभियान कोई चलाएंगे, कोई ट्रेनिंग सेशन चलाएंगे, तो इन सब चीज़ों से ये जो प्रॉब्लम है, ये जो सिचुएशन है, ये इम्प्रूव हो सकती है। Hope that you will find my views worth publishing for the sake of the creating general awareness. वो यहाँ पर कहना चाहता है, जो राइटर है, यानी कि जो letter को लिख रहा है, सेंडर है, वो कहता है कि मैं आशा करता हूँ कि आपको मेरे जो व्यूज़ है वो पब्लिश करने चाहिए, मतलब जागरूकता फैलाने के लिए आपको मेरे ये जो व्यूज़ हैं ये पब्लिश करने चाहिए। आगे दिया गया है कॉम्प्लीमेंट्री क्लॉज की गई है, यानी कि योर सिंसियरली, फिर अपना नाम सिग्नेचर दिए गए हैं, फिर कैपिटल letter में दिया गया है। यहाँ पर कोई डेजिग्नेशन नहीं है, इसलिए वहाँ पर डेजिग्नेशन नहीं लिखी गई है। तो इस तरह से आपने देखा कि किस तरह से ये मेन मेन पॉइंट जो हैं वो हमें याद रखने हैं हमें editor को letter लिखने के लिए। एक मैगज़ीन में भी हम इस letter को अपने दे सकते हैं और बता दिया गया है कि जो editor है वो आपकी इस प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर सकते हैं, बस वो आपकी जो व्यूज़ हैं वो लोगों तक पहुंचा सकते हैं, वो गवर्नमेंट तक पहुंचा सकते हैं। बस एक इस letter का यही काम होता है कि आपकी जो आवाज़ है वो सब तक पहुंचे और अगर किसी को इस इससे प्रॉब्लम है तो वो भी अपने इशू को आगे बढ़ा सकती हैं। I hope आपको letter अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आप complaint letter या letter के काइंड्स ये सब सारी चीज़ें पढ़ना और समझना चाहते हैं तो इससे पहले जो मैंने वीडियो अपलोड की थी आप उसे देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर करें और अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ऐसी ही और वीडियोज़ के लिए। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए बाय बाय।